नमस्कार, आपका स्वागत है Manki Awaj News में। आइए हम बताते हैं आपको दूसरे राज्यों के शहरों में रहने वाले लोगों को राजस्थान राज्य में आने की जो अनुमति दी गई है उसके बारे में क्या तैयारियां हैं। जिला प्रशासन द्वारा जिला कलेक्टर के निर्देशानुसार इस तरफ आप सामने देखिए पुलिस की टीम लगी हुई है। इसके अलावा ये बॉर्डर पर जवान तैनात हैं। यहाँ सामने की तरफ पूरे टेंट लगाकर उन लोगों के आने के लिए पूरी तरह से व्यवस्था की गई है, जहाँ पर लोगों की स्क्रीनिंग की जाएगी, टेस्टिंग की जाएगी और उन्हें पूरी तरह से जांच के बाद ही छोड़ा जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर ये आगे की तरफ जो एक बॉर्डर बनाया गया है, जहाँ पर उन्हें फॉर्म दिया जाएगा और फॉर्म फिलअप करके उन्हें यहाँ जमा करवाना है। यहाँ पर भी दूसरी जगह पर जहाँ से गाड़ी वाले जो निकलेंगे उन्हें फॉर्म दिया जाएगा और वो फॉर्म फिलअप करके उन्हें जमा करवाएंगे और यहाँ से उनकी स्क्रीनिंग करके उन्हें यहाँ से अपने अपने गंतव्य स्थान की तरफ रवाना किया जाएगा। जो अपने वाहन लेकर आ रहे हैं उनके लिए तो ये व्यवस्था है कि वो अपने वाहनों के साथ वहाँ आए, फॉर्म जमा कर अपने नाम पते दर्ज करवाएं, स्क्रीनिंग करवाएं और टेस्टिंग के बाद उन्हें रवाना कर दिया जाएगा। उसके अलावा जो मजदूर वर्ग या कुछ लोग जो अपने वाहन लेकर नहीं आ सके उनके लिए प्रशासन ने, राजस्थान राज्य सरकार ने अलग से व्यवस्था की है। आपको बता दें कि सिरोही डेपो, आबू डेपो की बसें लगी हुई है, जिसमें यहाँ पर सिरोही डेपो की बसें लगी हैं, जिनमें ज़िले की जो सीमा रेखा है वहाँ तक इन्हें छोड़ा जाएगा। जैसे अगर कोई जालोर ज़िले का है तो उसे बड़गांव तक छोड़ा जाएगा, कोई सुमेरपुर जाने के लिए पाली ज़िले का है तो उसे शिवगंज तक छोड़ा जाएगा और उदयपुर और इस तरफ जाने वाले लोगों को सिरोही तक छोड़ा जाएगा। और ये बसें यहाँ से उन्हें वहाँ तक छोड़कर वापस इस जगह पर आएंगी। देखिए आप यहाँ पर इनके ऊपर स्टिकर भी लगे हुए हैं, मंडार से कहाँ कहाँ तक के लिए जाएंगी। कुल दस बसें और कंडक्टर ड्राइवर के साथ में आई हैं। ये रात बारह बजे ही आ चुकी थी। अभी ये तैयारी प्रशासन ने की है और लोगों के आने की शुरुआत अभी हुई है। शाम चार बजे तक करीब बीस लोग ही आए थे। धन्यवाद।